आप सभी को मेरे नमस्कार, इस वाग में आप लोग को RELANGE Aural Insurance Company Kit का MOTOR Claim Farm कैसे भरते हैं, प्था कैसे दाउन्लोड करते हैं, उसके बारे में बताऊंगा, तो सकते पहले आपको दिख रहे हैं, MOTOR Claim Farm में आपको दिख रहे हैं, यह नमबर दीख रहे हैं 1800-3009 इस नमबर पर आपको फोन करके प्लेम की सूचना देना है और उसके निर्देतों का पारान करना है वो आपको पॉलसी नमबर पूछेंगे गाड़ी नमबर पूछेंगे और जो समय ड्राइवर गाड़ी ड्राइवर पर था उसका driving license नमबर पूछेंगे तो आपको सबसे पहले एक थागज में गाड़ी का accident date time और place तथा ड्राइवर का नम और ड्राइवर का जो license नमबर है वो एक गाज में लिख के रख लेंगे तो इससे आसानी होगे और इस नम्बा पर आप कॉल कर लेंगे 1-800-3009 या फिर 022-4890-3009 पर आप कॉल करके Assistant को सूचना देनेंगे सूचना देने के बाद वो आपको सूचना एकत्र करेगा सूचना एकत्र करने के बाद वो आपको एक claim नमबर देगा उस claim नमबर को आपको note करके किसी काज़ में रखना है ठीक है अब भी होगे आपको claim के सूचना कैसे देने हैं यह बता दिए अब देखते हैं इसको download कैसे करना है तो download करने के लिए सबसे पहले आप Google Chrome पर चल दिए गूगल पर चल दिए और लिखे डिकर रियंगे रिलाएंस जरेल इंसुरेंस ठीक है जी लिखने कब अगा आप जैसे की रिलाएंस आप Google सर्च करेंगे इस परकार से उसका एक साइट खुलेगा के उसको आप ओपन कर देंगे इस परकार से वह उपन हो जाएगा उपन होने एक बाद यह आपका होम पेज खुलेगा और यहां और क्लिक करेंगे हैं तो दीखेंगे हैं और हमस्य हमें तो यह थोड़ा सा नहीं बनता कही लोगों से तो इसको मत किजएगा यह आपको जो टोल फिरे नमबर दी है उसी नमबर पर आप कॉल करके बता देजएगा उसमें आपको जो सुचनाय मांगे जाएगे वह सुचना दे देंगे उसके बाद आपको फॉर्म कैसे डाउनलोड करना है तो दिखें आपर लें फासे रहेम अउसका अपक्ली करेंगे एक उसको में नक shaun啞ात करेंगे हैं अपको कर दो करोर मेंडर करिंगे गवाद आप इसना को दापा कर देंगे तो जब दाउनलोड behavior अगा फॉर्म.? अब इसको भरना कैसे है, बता देता हूँ, सबसे पहले policy number डाल देज़ेगा, cover node डालना ही जुरत नहीं है, policy period डाल देज़ेगा, कब से कब तक है, ठीक है, उसके बाद जिसके नाम पर गाड़ी है, उसका नाम या जिसके policy holder उसका नाम, address, पता, nearest landmark, area, pin code, तालुका, district, ठीक है state, यह सब आपको डालना है, उसके बाद देखते हैं, phone number पूछ रहा है, आपको, आपको mobile number डाल दीज़े, यह दिवाट्स नमर आप डाल दीज़े, email ID है, बहुत अच्छी बाद डाल दीज़े, date of birth, अधार number डाल दीज़े, pen number डाल दीज़े, ठीक है, उसके बाद देख र monthly income, जो भी आपको monthly income, माल लेजे, monthly income up to 20,000 है, तो 20,000 में tip कर देंगे, ठीक है, in any claim meant to insurance policies, last to insurance policy, आपने इस गाड़ी में और claim लिया है, यहां, तो tick कर देंगे, ना, नहीं तो no कर देंगे, ठीक है, उसके पूछ रहा है, registration number, मतलब के गाड़ी का नमबर क्या है, गाड़ी का registration date कब तक है, मतलब कब लिये थे, गाड़ी उसका registration date पूछ रहा है, data purchase vehicle पूछ रहा है, यह एक ही रहते दो नो, expire, मतलब registration कब expire हो रहा है, ठीक है, उसके चेचीस नमबर, गाड़ी का engine number, make, make का मतलब भी बते है, गाड़ी का निर्माता कोन है, महिंद्रा है, की मारूती है, की data है, फिर उसका model, महिंद्रा में कोई सा बुले रहो है, की आपका data sumo है, ठीक है, मार्ती 800 है, जो भी गाड़ी है, ठीक है, आप लिख देंगे, class of vehicle, private गाड़ी है, की two wheeler है, की commercial है, छोटी कार जितनी भी होती है, यदि वो private use है, आपका नीजी use है, तो private लिखेंगे, ठ commercial vehicle, जैसे truck है, या taxi drive होता है, तो commercial में डाला जाता है, commercial डाल देंगे, ठीक है, anti-trip device है, तो हाँ लिखेंगे, नहीं तो प्रिक कर देंगे, ठीक है, उसके बाद डिटेल आप accident, पूछ रहे हैं, गाड़ी accident कब हुआ, तो यहाँ पर डालेंगे, ठीक, कितने बजी हुआ, गाड़ी की speed कितना था, place of accident, किस जगह पर accident हुआ, odometer reading, मतलग, उसमें कितना क्योंटर दीख रहा था, ठीक है, odometer, mileometer का reading, यदि उस गाड़ी में, कोई पूलिस थाना में F.I.R हुआ है, उसका F.I.R. नमबर, ठाना का नाम, ठीक है, उस गाड़ी को जहाँ बनाएंगे आप, तो जब गाड़ी action हो जाती है, तो गाड़ी action हो उसके बाद यहाँ पर गैरेज वाले का phone number, जो contact person होगा, ठीक है, उसका number डाल देंगे, person traveling including driver, मतलब, यहाँ पर यह लिखना है, कि उस गाड़ी में driver के साथ और कितने लोंग बैठे हुए था, यहाँ पर नमबर डाल देंगे, ठीक है, description आप accident, मतलब accident कैसे हुआ, आप कहा से कहां जा रहे थे, गाड़ी कैसे action हुआ, उसका पूरा detail यहाँ पर भरना है, ठीक है, मान लेजिए आप रायपूर से पितोरा जा रहे थे और जानवर को बचाते हुए, आपनी गाड़ी को driver पे चला दिये, तो इस प्रकार से उसको लिखना है आपको, किस purpose के लिए आप उसको प्रस्नली उसके लिए कर रहे थे, तो इसमें ठीक करना है, यदि कोई taxi यूज कर रहे थे, तो इसमें लिखना है, यदि कोई माल वहान कर रहे थे, तो इसमें लिखना है, ठीक है, उसके बाद भीकाल बास playing from, कहां से कहां जा रहे थी गाड़ी, यहाँ पर डालना है थेक है यहां यहां पर पूरा मैप बनाना है गारी कैसे एक्षिन हुआ इसे करके यहां पर बनाना है यहां पर बना देज्ब हएक्षिन हुआ तो इस प्रकार से यह हो गया amd driver adjust time수cipal मतलब जब गाड़ी दुर घरट ना गस्त हुआ तो इस समय गाड़ी को कोण चला रहा था यहा में जो चराले था उसका नाम डालना है उसका पता डालना है उसका फॉन नंबर डालना है ।सकी औदेटया बश आता है मेल यह फिमेल, लाइसेंस नंबर, जो ड्राविं लाइसेंस नंबर दिया रहते हैं, जैसे 39, 46, 40, 2010 इत्प्रकार दालेगे, उसके जो भी आपका ड्राविं लाइसेंस रहता है, उसके सबसे नीचे में देखना, प्रकाल से आपको टिक करना है उसके बाद आपको ड्राइवर है यहां पर लिखना है ब्रदर लिख देंगे असके बाद वाज द्राइवर अन्दर इंफ्लेंस इंफ्लेंस आपको यहां पर डालना है फिर उसके अव्या करें दूएर पर टिक करेंगे और लेंट रिखने में लाज्ट नार तो टू यहां अब लाज्ट करेंगे तो वहां लिखेंगे नहीं तो नहीं लिखेंगे ठीक है डीटेल्स आप रिक्वाइट फ्राइट कमर्सियल वेहिकल मतलब वैपारिक महां जैसे ट्रक या फिर बस उसके लिए होता है तो यहां पर लिखना है आपको आपका गाड़ी कौन से किस प्रकार्स का गुट से आपक लिखेंगे अगे । परमीट कहा से सुत्विया और विटनेश कब तक ये लिख देगे उसके बाद नीसे है यादी आपकी गाड़ी से किसी त्रित स्कत्तिन स्थे तर्स के टोको हें किसी प्रहजनो किसी बैसिक्ति को लाज़त और ब्रश इसको याप पर चोरी हुआ जिस दिन चोरी हुआ ठिक है इस प्रकार से यह हो गया उसके बाद है do you wish to claim add-on cover यदि आपका policy add-on है तो टिक करेंगे ठीक है यहां पर टिक कर देंगे उसके बाद इसको छोड़ देजे उसके बाद दिखते हैं bank details bank details में क्या आता है आपका जिसके नाम पर है account या policy holder का account details भरन है तो उसका नाम डाल देंगे bank account number डाल देंगे name डाल देंगे saving है की current है ठीक है डाल देंगे branch name डाल देंगे my card code और FHC code ठीक है फिर यहां पर टिक करके नीचे आपको क्या करना है sign है ठीक है यहां पर place यहां पर date और यहां पर sign कर देंगे ठीक है यहां अधर card number साथ में आपको कुछ forms भी डालने है जैसे कुछ forms में क्या आता है आपका policy copy डालना है registration book मतलब RC copy driving license ठीक है उसके बाद जो damage हुआ उसका estimator original देंगे location आप accident location बताना है ठीक है और यदि FIR है तो FIR को डालना है ठीक है उसके बाद फिर यहां पर प्लेस जगा कनाम date और यहां पर sign करना है ठीक है claim number name of garage make and model ठीक है तो यह सब चीज यहां पर फिर एक बार चिक कर लेजेगा यहां पर दिया हुए क्य आपको डालना है उसमें आपको फिर bank, passbook वगरा जो भी है आपको डालते जाना है और टिक करते जाना है क्या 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 फार्म मंगर है आपको server आपको साहता करेगा ठीक है यह सब फार्म मंभर क्या आप अपने server को दे देंगे और server इसको office में जमा कर देगा फिर आपको प